हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Quadratic Equation का गुणनखंड हम लोग कैसे निकालते हैं, यानी फैक्टर कैसे करते हैं। ठीक है, तो आप लोग से पूछा जाएगा कि मान लीजिए मैंने प्रश्न लिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स प्लस का ninety six is equal to मैंने जीरो लिया है। तो आप लोग को सिंपल से एक फार्मूला पता है, वो फार्मूला क्या होता है, एक्स बराबर होता है हम लोग का माइनस का होता है बी, ठीक है, और प्लस माइनस होता है प्लस माइनस रूट अंडर होता है हमारा क्या, बी स्क्वायर, और माइनस का होता है कितना फोर ए सी, और बटे में कितना होता है आपका टू ए होता है। ठीक है, आप लोग को ये फार्मूला पता होता है। ठीक है, आप लोग इसके माध्यम से, इसके थ्रू आप लोग आसानी से कर लेते हैं। लेकिन आज मैं बताने वाला हूँ कुछ ट्रिक से आप लोग कैसे करेंगे। ट्रिक क्या रहेगा, ध्यान देंगे। ट्रिक ट्रिक्स ट्रिक आप लोगों को ध्यान एक ही चीज़ रखना है। ठीक है, वो क्या ध्यान देना आता है, ध्यान देंगे आप लोग। यदि, ठीक है, यदि जो है b का मान, इसको बोलते हैं a, इसको बोलते हैं b, इसको बोलते हैं क्या हम लोग c। यदि मान लीजिए यदि b का मान क्या है, यदि b का मान अगर आपका पॉजिटिव होगा तो b का मान या तो आपका निगेटिव होगा या फिर पॉजिटिव होगा, दो ही तो हो सकता है। कौन कौन, या तो आपका हो सकता है पॉजिटिव या तो हो सकता है क्या आपका निगेटिव। ठीक है, तो मैंने बोला कि यदि b का मान आपका पॉजिटिव है, क्या है, पॉजिटिव होगा, तो हम लोग b का भी और c का भी दोनों का साइन जो हम लोग चेंज करेंगे। ठीक है, और यदि हमारा b का मान क्या है, निगेटिव आया, तो केवल और केवल हम लोग b का ही साइन को हम लोग चेंज करेंगे। बस आपको यही ट्रिक आप लोगों को ध्यान करना होगा। ठीक है, ध्यान रखना होगा क्या क्या, कि यदि b का मान, यानी कि b का मान मैंने यहाँ पे क्या है, प्लस का बी सिक्स है, तो अगर b का मान प्लस में रहेगा तो b और c दोनों का मान क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। ठीक है, बदल देंगे। और यदि b का मान आपका माइनस होगा तो केवल और केवल b का ही साइन हम लोग चेंज करेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं हम लोग प्रश्न में। प्रश्न क्या कहता है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस में कितना आपका बीस एक्स है और प्लस में कितना दिया आपका नाइन्टी सिक्स दिया है। तो ध्यान देंगे आप लोग, b का जो मान हमारा क्या है, प्लस दिया हुआ है। ठीक है, कितना है, प्लस है। तो मैंने बोला अगर b का वैल्यू यानी साइन जो है प्लस होगा तो क्या करेंगे हम लोग, b और c दोनों का वैल्यू क्या करेंगे, साइन जो है चेंज करेंगे। तो पहले क्या करेंगे, प्लस है तो माइनस, प्लस है यहाँ भी तो क्या हम लोग माइनस कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करेंगे, इस वाले 96 को ऐसे दो गुणनखंड में तोड़ना है। ठीक है, जिसको जोड़ने के बाद कितना होना चाहिए, बारह होना चाहिए। कितना, बारह, सॉरी बीस, बीस है ना, बीस, और गुना करने के बाद कितना होना चाहिए, छियानवे होना चाहिए। तो ऐसा दो फैक्टर आएगा, कौन कौन, बारह और बीस, ऐसे दो आपका फैक्टर आने वाले हैं। कौन कौन, बारह। देखिए ध्यान रहेगा आपको, बड़ा वाला संख्या को पहले लिखते हैं क्या हम लोग, बारह, और आएगा बारह अट्ठे कितना होता है, छियानवे, ठीक है। इसका दो गुणनखंड, एक तो आएगा प्लस माइनस का बारह, एक आएगा आपका माइनस का आठ, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, मान लीजिए यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस का पंद्रह एक्स है, प्लस का दिया हुआ कितना छत्तीस बराबर दिया हुआ जीरो। यहाँ पर जो है हमारा बी का मान क्या है, प्लस है कि माइनस, बोलेंगे आप माइनस दिया हुआ है। तो मैंने लिखा है ट्रिक में यदि बी का मान अगर माइनस होगा तो क्या करेंगे हम लोग, केवल और केवल बी का ही साइन चेंज करेंगे, यानी कि यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, प्लस कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे सी का साइन क्या है, प्लस है तो प्लस ही रहने देंगे हम लोग, ठीक है, इसको चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए अब क्या करेंगे, इस छत्तीस को ऐसे दो गुणनखंड में तोड़ना है, जिसको गुना करने के बाद कितना होना चाहिए, छत्तीस, और यहाँ पे प्लस है ना तो प्लस करने के बाद कितना होना चाहिए हमारा, पंद्रह पूर्णा चाहिए, प्लस करने के बाद कितना होना चाहिए, पंद्रह पूर्णा चाहिए। तो ऐसे कौन सा गुणनखंड हमारा होगा, ठीक है। तो ऐसे जो है हम लोग का दो ही गुणनखंड होगा, कौन कौन होगा, बारह और तीन। अगर आपको हाँ बड़ा वाला क्या होगा पहले हो जाएगा और छोटा वाला क्या होगा हम लोग का बाद में हो जाएगा, ठीक है। बारह और तीन, ध्यान देंगे, बारह और तीन को गुना करेंगे कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। बारह तीन होता है कितना, छत्तीस, बारह तीन को जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा हमारा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। बारह तीन जोड़ने के बाद कितना हो जाएगा, पंद्रह। तो हमारा जो आंसर आएगा ना हमारा क्या हो जाएगा, बारह और तीन ही हमारा क्या होगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीसरा है, वो क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस का बीस एक्स माइनस का दिया ninety six equal to दिया आपका जीरो, ठीक है। तो बी का मान क्या है, माइनस है, तो जब बी का मान माइनस होगा तो किसका चेंज करेंगे साइन, बी का ही साइन चेंज होगा। माइनस है तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस है तो माइनस ही रहने देंगे हम लोग, ठीक है। अब क्या था, इस छियानवे को दो फैक्टर में तोड़ना होता है, ठीक है, जिसको जोड़ने सॉरी घटाना है ना, घटाने के बाद कितना होना चाहिए यहाँ पे बीस। ये देखिएगा पहला प्रश्न और दूसरा प्रश्न में यहाँ पे प्लस था, यहाँ पे माइनस है, तो मैंने यहाँ पे क्या बोला था, जोड़ने के बाद बीस होना चाहिए, और यहाँ पे क्या मैंने बोला माइनस है ना, तो घटाने के बाद बीस होना चाहिए, ठीक है, कोई फर्क नहीं है। तो ऐसे छियानवे का दो फैक्टर आते हैं, कौन कौन, चौबीस और चार। चौबीस गुने में चार कीजिएगा कितना हो जाएगा, छियानवे हो जाएगा, और प्लस चौबीस में अगर आप माइनस का चार जो जोड़ देते हैं तो क्या हो जाएगा, सॉरी आप चौबीस में अगर चार जो है घटा देते हैं, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, क्योंकि हम माइनस है ना, तो बड़ा वाला को कभी भी पहले लिखेंगे, यानी कि चौबीस और क्या हो जाएगा हमारा चार, ठीक है, यही हमारा आंसर होगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि गुणनखंड हो जाएगा, ठीक है।
चलिए जो मैंने अगला प्रश्न लिया है, प्रश्न नंबर तीसरा यानी चौथा होना चाहिए, मैंने तीसरा लिया है, ठीक है। वो क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस में छब्बीस एक्स प्लस का दिया हुआ एक सौ अड़सठ बराबर दिया हुआ जीरो। यहाँ पे क्या हमारा जो बी का साइन है क्या है, प्लस है, तो जो बी का साइन प्लस होगा तो हमारा बी और सी दोनों का साइन क्या होगा, चेंज हो जाएगा। तो हम प्लस है तो क्या करेंगे हम लोग, माइनस कर देंगे, ठीक है। यहाँ प्लस है, यहाँ पे करेंगे माइनस, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, एक सौ अड़सठ को ऐसे दो फैक्टर तोड़ने हैं, ब्रेक करने हैं, जिसको गुना करने के बाद कितना होना चाहिए, एक सौ अड़सठ, और जोड़ने के बाद क्योंकि यहाँ प्लस है, जोड़ने के बाद होना चाहिए कितना, छब्बीस होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे जो है दो गुणनखंड आए, कौन कौन, चौदह और बारह। तो सबसे पहले बड़ा वाला करेंगे क्या हम लोग, पहले लिखते हैं बड़ा वाला को चौदह और छोटा वाला को बाद में, चौदह और बारह, ये तो हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिएगा एक सौ अड़सठ को जब ब्रेक कीजिएगा ना, एक सौ अड़सठ को ब्रेक कीजिएगा, ठीक है, तो हमारा क्या होगा, चौदह गुने में बारह ही ऐसे दो संख्या आएंगे, ठीक है। हाँ हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है, चौदह गुने में बारह ही आएंगे, ठीक है। और चौदह बारह को जोड़ेंगे तो छब्बीस हो जाएगा हमारा, और यहाँ पे दोनों गुना करेंगे तो एक सौ अड़सठ हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को गुणनखंड निकालने का जो ये ट्रिक है, ठीक है, समझ में आ चुका होगा। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।